गूगल पे का क्यूआर कोड डाउनलोड करने के लिए चलिए मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि आपको क्या करना है। गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं गूगल पे एप्लीकेशन मेरे सामने है, मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पर जैसे ही आप इसे ओपन करते हैं आपके सामने अनलॉक करने का ऑप्शन आ जाता है। चलिए हम इसे अनलॉक कर देते हैं। गूगल पे को जैसे ही आप अनलॉक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप कुछ सेकंड तक वेट करेंगे जब तक इसका यूज़र इंटरफेस आपके सामने लोडिंग लेता है। अब आपको यहाँ पर देखिए अपने यूपीआई क्यूआर कोड डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको राइट साइड कॉर्नर में जो आपके प्रोफाइल का बटन दिखाई दे रहा होगा आपको सिंपली अपने प्रोफाइल पर टैप करना है। चलिए मैंने प्रोफाइल पर क्लिक किया। अब आपको यहाँ पर देखिए क्या करना है, प्रोफाइल पर जैसे ही टैप करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट वाला बटन दिखाई देगा। आपको सिंपली यहाँ पर बैंक अकाउंट्स वाला जो भी बटन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको सिंपली बैंक अकाउंट वाले बटन पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ बैंक अकाउंट वाले बटन पर क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे ही आप बैंक अकाउंट वाले बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने पेमेंट मेथड वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको देखिए सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपको यूपीआई क्यूआर कोड डाउनलोड करना है। तो आपने जितने भी बैंक अकाउंट इसमें ऐड किए होंगे वो सभी बैंक अकाउंट आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पर आप लोग देखिए मैं आपको दिखाने वाला हूँ बैंक ऑफ बड़ौदा का यूपीआई क्यूआर कोड। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बैंक ऑफ बड़ौदा मेरा जो सेविंग अकाउंट है मैंने इसमें ऐड किया हुआ है। इस अकाउंट का यूपीआई क्यूआर कोड मुझे डाउनलोड करना है या फिर शेयर करना है। तो देखिए यहाँ पर आपको सिंपली जिस बैंक का यूपीआई क्यूआर कोड आपको देखना है या फिर डाउनलोड करना है आपको उस बैंक को सेलेक्ट करना है, यानी कि आपको उस बैंक पर क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा वाले पर क्लिक कर दिया। जैसे ही आप अपने बैंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपने यूपीआई क्यूआर कोड को देखने के लिए एक बटन मिलेगा आपको डिस्प्ले क्यूआर कोड। आप यहाँ पर देख सकते हैं डिस्प्ले क्यूआर कोड, आपको इस बटन पर क्लिक करना है। जब आप इस बटन पर क्लिक करोगे आपका क्यूआर कोड आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको यूपीआई क्यूआर कोड दिखाने वाला हूँ। सो ओपन करने के लिए आपको इस बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही मैंने डिस्प्ले क्यूआर कोड पर क्लिक किया, यहाँ पर आप लोग बैंक ऑफ बड़ौदा के सेविंग अकाउंट के यूपीआई क्यूआर कोड को देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मेरे सामने मेरे सेविंग अकाउंट का यूपीआई QR code Google pay का ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। सो इस प्रकार आप भी अपने यूपीआई क्यूआर को आसानी से देख सकते हैं। इस क्यूआर कोड को क्या करना है डाउनलोड करने का, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कोई भी बटन नहीं है, तो आप सिंपली स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसका स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। स्क्रीनशॉट यहाँ पर मैंने ले लिया। अब इस स्क्रीनशॉट को आप जहां भी चाहे आसानी से अपने फ्रेंड्स या फिर किसी को भी, अपने फैमिली मेम्बर को भी आप आसानी से शेयर कर सकते हैं। अब जिस भी अकाउंट का आप क्यूआर कोड देखना चाहे आपको सिंपली उस बैंक को सिलेक्ट करना है, अपने उस अकाउंट को, और आप आसानी से अपने उस बैंक के अकाउंट का यूपीआई क्यूआर कोड देख सकते हैं। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया है प्लीज़ लाइक करिए। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियोज आपको मिलती रहे। सो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।